आज team India ने सच में South Africa का घमंड तोड़ दिया है और ये बता दिया है कि हम न्यू team India हैं और हमारा खेलने का अप्रोच यही रहेगा।
बात तो सही है। <laughs>
और आज सच में South Africa को अपने खेल पर शर्मिंदगी फील हो रही होगी कि हमने क्या cricket खेला है पूरे सीरीज में। मतलब ऐसे कौन हारता है और वो भी अपने घर पे। और ये South Africa का हार नहीं है, ये उनका एक तरह से बेइज्जती है कि आपकी बॉलिंग अटैक के सामने जब India खेल रही है तो दो सौ तिरासी रन बोर्ड पे लगा दे रही है और जब आप बैटिंग करने आ रहे हो तो आपसे डेढ़ सौ रन भी नहीं बन रहे हैं। मतलब ऐसा क्या हो गया उस पिच पे जहां team India के प्लेयर दस दस छक्के लगा रहे हैं और पूरी टीम मिलकर तेईस छक्के लगा रही है और वहीं South Africa के पूरे प्लेयर मिलकर दस छक्के भी नहीं लगा पा रहे हैं। जबकि South Africa में दो सबसे बड़े बिग हिटर हैं, डेविड मिलर और हेनरी क्लासेन। इसके बावजूद भी South Africa डेढ़ सौ रन भी नहीं बना पा रही है। और ये South Africa का सीरीज हारना काफी लंबे समय तक उन्हें याद रहेगा कि हमारे घर पे कोई टीम आकर इस तरह से हरा के जा रही है जो हमने कभी सपने में भी नहीं सोचा था। आपको बता दूं कि India और South Africa के बीच चौथा टी ट्वेंटी मुकाबला खेला गया, जहां India ने पहले बैटिंग करके दो सौ तिरासी रन बना दिया और जब इस टारगेट का पीछा करने South Africa आया तो वो एक सौ अड़तालीस रनों पे ही ऑल आउट हो गया। मतलब team India चौथा मुकाबला एक सौ पैंतीस रनों से अपने नाम कर लिया और ये team India के लिए बहुत बड़ी जीत है, क्योंकि इस मैच में team India ने काफ़ी सारे रिकॉर्ड भी क्रिएट किए हैं। इस मैच में team India ने India के बाहर सबसे ज़्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड अपने नाम किया, उसके बाद सबसे बड़ा पार्टनरशिप करने का रिकॉर्ड अपने नाम किया, फिर टी ट्वेंटी के एक पारी में सबसे ज़्यादा छक्का लगाने का रिकॉर्ड अपने नाम किया। मतलब एक ही मैच में team India ने काफ़ी सारे रिकॉर्ड अपने नाम किए और लास्ट में एक सौ पैंतीस रनों से ये मैच जीतकर team India ने ये सीरीज को भी अपने नाम कर लिया। तो आप सबको ये मैच कैसा लगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर अपनी राय दीजिएगा। तो आप लोग ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं Rocky Rajput मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।